Hello my little children, आज हम this और that के बारे में बात करेंगे, okay, the things that are near, we use this for them and the things that are far from, far away, we use that, okay, हम अपने finger से बता रहे हैं, जिसी boy finger से बता रहे हैं, बहुत दूर है तो हम क्या use करेंगे, that और जो हमारे past में है, देखिए, bird past में है तो हम this use करेंगे चलिए let's read this is a bird this means यह पास में है तो हमने क्या use किया this this is a tree यह tree भी हमारे बहुत नियर है तो हम क्या use करेंगे this this is a seesaw seesaw means यह जूले को seesaw कहते है तो हम इसके लिए भी this use करेंगे because जो हमारे नियर है उसके लिए हम क्या use करेंगे this this is a bird this is a tree this is a seesaw come to the next point that is a swing दिखी दूर है यह बेबी अभी रोड पर ही है और यह swings की तरफ शो कर रहे है आपने finger तो it means कि यह दूर है इससे देखी कितनी दूर है न तो हम क्या use करेंगे that that is a swing that is a swing that is a slide यह slide के लिए तरफ इशारा कर रहे तो दूर है यह बहुत far away है तो हम that use करेंगे and that is a bench that is a swing that is a slide that is a bench so हम इस वीडियो में क्या हमने जाना कि जो हमारे से पास है हमारे पास है उसके लिए हम this use करेंगे जो दूर है उसके लिए that चलिए next picture में देखिए scene आपके लिए दिखाया हुआ है यह beach scene है इसमें एक boy क्या कर रहा है enjoy कर रहा है बीच पर और एक boy क्या है yes swimming कर रहे है look and see you are the boy आप boy है in the picture picture में say this is a dash this is a dash this is a आप bucket भी लिख सकते है puppy भी लिख सकते है ball भी लिख सकते है क्योंकि यह आपके पास है okay this is a ball ball लिख सकते हैं आप और that is that is जो आप से फार है that is balloon that is tree that is boat that is a boy that is an aeroplane तो आप कुछ भी लिख सकते है that is a balloon लिख देते हैं b a l l double o n balloon okay तो हमारे पास क्या है ball और दूर क्या है balloon देखिए हमारे near क्या है ball और दूर क्या है balloon so हमने दिस में क्या यूज़ किया बॉल और बाहर फारवे के लिए बैलोन थैंक यू इस से नहीं हमने कंसेप्ट किया बाबाई